नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, की हाल चाल, कैसे हैं आप सब। तो आज की वीडियो हम आपको ले चलते हैं कंदमूल की खेती दिखाने, <laughs> ठीक है। कंदमूल जो जैसे पुराने ज़माने में जब ऋषि मुनि लोग जो है जंगल में तप करने जाते थे तो सिर्फ कंदमूल ही खाते थे। भगवान श्री राम जब अयोध्या वनवास में गए थे तो कंदमूल खाते थे। तो मैं आपको दिखाता हूँ कंदमूल की खेती आज अमेरिका में कैसी होती है और कितने की मिलती है। कंदमूल में यहाँ पे जो है SWEET POTATO बोलते हैं, ठीक है, उसकी खेती में ले चलेंगे आपको। तो आइए आज का वीडियो प्रारंभ करते हैं। तो आप दूर दूर तक देख सकते हैं पूरा खेती खेत है। मैं आपको लेके चलता हूँ अंदर और दिखाता हूँ इसके अंदर क्या क्या है। और एक चीज़ मैंने और नोटिस किया है, गोभी का खेत, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये है गोभी, ये है गोभी की खेती जो है काफ़ी दूर तक वहाँ पे लाइन में लगा हुआ है, ठीक है। और वो जो बड़ा सा आप देख रहे हैं, ये जो है ट्यूब को लपेटने के लिए मशीन है। ये जो सारे जो ट्यूब देख रहे हैं पानी के, ये जो है लपेट के उसमें जो है रखा जाता है। और ये जो है बगल में जो है एक छोटा सा कस्बा है जिनका खेत है ये, ठीक है। तो अमेरिका में जो है जो मीठे कंद होते हैं वो भी बहुत फेमस है। इसका जो है मेस पोटैटो बोलते हैं, मेस SWEET POTATO. हाँ अन्य, ये है SWEET POTATO का ट्री है अन्य। ये जो है ना SWEET POTATO का प्लांट है ये, और SWEET POTATO इसके अंदर होगा, ज़मीन के अंदर, ठीक है।
Are you okay?
हाँ, या don't worry about.
Bumblebees are close to me.
तो ये जो है SWEET POTATO है अन्य, और इसका लीफ आप देख लो। और इसका जो SWEET POTATO होगा ना, वो जो ब्लैक की पन्नी देख रहे हो ना, उसके नीचे जो है ज़मीन के अंदर वो जो है SWEET POTATO बनता है, ठीक है। अभी छोटा है, ठीक है, नहीं तो मैं आपको उखाड़ के भी दिखा देता
Could I get out? Could I get out?
या। तो इस तरह से आप देख सकते हैं जो है यहाँ मीठा कंड जो है बहुत बहुत फेमस है। जैसे आलू फ्राई आपने सुना होगा इंडिया में, आप तो मैकडोनल्ड वगैरह आ गए फ्राई मिलते हैं, उसी तरह से इसके फ्राई भी मिलते हैं यहाँ पे।
La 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 la.
मीठा मीठा आता है, बहुत अच्छा आता है। और इसके जो है चिप्स बनाए जाते हैं। और इसके जो है mash sweet potato होता है, जिसको जो है बॉयल करके उसको पीस देते हैं, उसमें क्रीम डाल के, दूध डाल के, थोड़ा सा चीनी डाल देते हैं, तो वो उसको जो है चम्मच चम्मच बच्चे लोग जिसके दांत नहीं होते हैं ख़ासतौर पे बहुत पसंद करते हैं लोग।
Go.
हम सब ने भी बहुत खाया हुआ है। अन्य आ जाओ और दिखाते हैं, कमन अन्य लोग, इसमें पानी जा रहा है, देख लो इसमें पानी जा रहा है, क्या हिल रहा है ये,
What?
देख रहे हो ये हिल रहा है, इसका मतलब इसमें पानी जा रहा है। बस इसमें लगा इसमें पानी जा रहा है।
You want to see it?
पैर मत रखो अन्य, जाने दो पानी। और पैर हटा लो बेटी।
Daddy, can I check the watermelon?
क्या
It's over here. I know where it is.
तो ये है अमेरिका के खेत, आप देख सकते हैं।
It's a super big watermelon.
अमेरिका के खेत जो है बड़ा सुंदर होता है। अपने देश में भी ये खेत मुझे बड़ा सुंदर लगते हैं, इसलिए जो है मैं सोचता हूँ कि ये सब चीज़ें जब मैं आता
Oh, I see it! Could you see it right there?
नो नो, आओ तो मैं वो दिखाते हैं SWEET POTATO, कमान
Wait, I have to show this for Mommy first.
Arnav, आ जाओ तुम्हें दिखाते हैं।
Mommy, come.
और जब भी मैं अमेरिका के गांव में जाता हूँ तो मुझे बड़ा ही अच्छा लगता है। मुझे अपने गांव आते हैं, अपने देश का जो गांव खेत खरिहान है वो सब याद आते हैं, ठीक है। और मैं स्वयं से इन सब चीज़ों से बहुत पहले से जुड़ा हूँ और तो ये सब चीज़ें देख करके मुझे मेरा मन करता है कि मैं इधर ही बैठा रहूँ हमेशा, ठीक है। तो इसीलिए मैं जो है आपको कोशिश करता हूँ कि आपको भी दिखाऊँ मैं क्या क्या चीज़ें होती हैं अमेरिका में, है ना। तो आप देख सकते हैं काफ़ी दूर दूर तक जो है SWEET POTATO, या SWEET POTATO है अन्य अभी, लेकिन इसमें जानते हो SWEET POTATO कहाँ होता है अन्य?
Sweet potato.
I can show you. जिसके जो नीचे है ना, ये देखो, ये इसका जड़ है ना, ये बेबी वन, इसके रूट है ना, रूट के अंदर जो है sweet, हाँ तो इसके जो है SWEET POTATO इसके अंदर होता है, यहाँ पे है ना, देखो जड़ है ना, रूट रूट है ना, उसके अंदर होता है, ज़मीन को खोदना पड़ेगा।
Baby one? Where I can see a baby one? But yeah. No, where's the baby sweet potato?
sweet POTATO बाहर नहीं होगा अन्य, but I can show you the flower.
Flower?
हाँ SWEET POTATO का फ्लावर दिखा सकता हूँ तुम्हें, ये है फ्लावर, सीड
Uh-huh, they're so beautiful.
या
Mommy, he wants to show you a new flower. It's beautiful.
तो बच्चे लोग इसका फूल देख के काफ़ी खुश हैं।
Look, come.
<laughs>
Super duper beautiful.
तो गांव में इसको हम सब जो है गवा बोलते हैं, पता नहीं आप सब क्या बोलते हैं, इसको ज़रूर बताना हमें, ठीक है।
Oh my God. I hope you take a picture to it.
गवा क्या होता है, जब पौधों को लगाना हो तो इसका वेजिटेटिव propagation होता है, तो आप इसको एक पत्ती को इतना से इतना काट के निकाल लीजिए, फिर वो ज़मीन में गाड़ दीजिए, फिर वो जो है नया पौधा बन जाता है, ठीक है।
Come to that way. I see it right over there. That's sweet potato flower.
तो गवा बोलते हैं हम सब। जब भी इंडिया में जब भी इसकी किसी खेत में से जब हार्वेस्ट किया जाता है, ठीक है, जब पूरा उखाड़ा जाता था तो लोग जो है गवा मांगने के लिए लोग आ जाते थे कि हमको दे देना, हमको दे देना करके, तो उनको ले जाके अपने खेत में लगाते थे, तो वहाँ भी हो जाता था।
Come right here.
तो ये देखिए पाइप है, पाइप देखिए बीच में गया है, उधर बीच में एक स्प्रिंकल लगा हुआ है, आपको दिख रहा होगा। स्प्रिंकल क्या होता है कि ऐसे ऐसे नाचता है तो पानी दूर दूर तक फेंकता है वो। और ये देखिए बीच में है, इधर जो है, इधर 5 लेन इधर है, 5 लेन इधर है SWEET POTATO का, और बीच में स्प्रिंकल है। तो मुझे लगता है कि स्प्रिंकल सिर्फ बीच वाले लेन में ही गया है ट्यूब, और इस तरह से नाचता है तो जो है दोनों साइडों कवर कर लेता है, पानी पहुंचा देता है, तो इसीलिए स्प्रिंकल लगा हुआ है यहाँ पे। देखिए बड़े बड़े पाइप लगे हुए हैं यहाँ पे, देखिए ये भी ज़मीन पे गड़ा हुआ है।
तो ये जो है ज्वाइन करने के लिए होता है, किसी को अगर डायरेक्शन देना हो पानी का तो इसको उठा करके आप वहाँ लगा देंगे तो इस तरह से जो है डायरेक्शन दे सकते हैं कि आपको इस दिशा में ले जाना पानी या इस दिशा में लगाना। तो ये जो है जोड़ है मोड़ का। तो आप देख सकते हैं इसी तरह से जो है ये मेन पाइप है और इससे जो है ये छोटा वाला ट्यूब जो है हर पेड़ के पीछे नीचे नीचे पहुंचाया गया। इस तरह से पूरे खेत में आधे आधे एक एक किलोमीटर तक गया हुआ है। पहले मुझे ये ट्यूब जब देखता था मुझे लगता है बहुत हार्ड होता होगा, लेकिन ये बहुत नरम होता है, तो इसी वजह से ये टूटता फटता नहीं है। जिस एंगल में रहता है दबता है फूटता है तो वो कटता नहीं है। अगर हार्ड रहता है तो जो है दब के जो है फट सकता था। यह है मीठी कंद की खेती। अब कंद जो है, जो मीठी कंद होती है, हम सब कंद बोलते हैं, पता नहीं अब उस गांव में तो कंड बोलते हैं, कुछ लोग कंद बोलते हैं। तो यहाँ पे मीठी कंद या आप SWEET POTATO बोलते हैं यहाँ पे। तो इसकी खेती भी देखो लगभग उसी की तरह बोया गया है लाइन लाइन से, ठीक है। इस तरह से आप देख सकते हैं। तो इसमें काफ़ी घास है फ़िलहाल। ये वाली घास दूब है, इस वाली दूब को हमने काफ़ी देखा हुआ, काफ़ी दूर तक है इसमें, ठीक है। तो इसको कंद को तो जाहिर सी बात है ज़मीन के अंदर होता है, तो मुझे पता नहीं है कि अभी कितना बड़ा हुआ कितना नहीं। और पानी का सिस्टम आप देख सकते हैं, ये नीली वाली जो पाइप है और हर पाइप में जो है इस तरह से एक नल लगा हुआ है, ठीक है। और ये नल जो है जड़ से पूरे पेड़ों के जड़ों तक होते हुए गया है। और उसमें क्या होता है कि इसमें एक छेद होता है, उसी छेद से ड्रिप करके पानी नीचे गिरता है। और जो है इसी तरह से, और जो काली पट्टी देख रहे हैं, काली पन्नी देख रहे हैं, वो उसको कवर करके रखता है ताकि जो है इसका मॉइस्चर बना रहे और उसको नमी जो है ज़्यादा पेड़ तो ज़्यादा देर तक बना रहे तो पेड़ जो है मरेगा नहीं, मुरझाएगा नहीं। तो इस तरह से जो है इसकी स्टेमिना बनी रहेगी और इस तरह से नरिशमेंट मिलता रहेगा। तो उसके जो है जो कंद जो होंगे बड़े बड़े साइज़ में होंगे, है ना। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये जो है ज़्यादा 9-10 लेन में लगी हुई है, लेकिन बहुत बड़ा तो नहीं है, लेकिन जो है इस लंबाई में बहुत बड़ा है, ठीक है। और इसके पत्ते भी आप देख लीजिए, पत्ते जो है अपना इंडिया के जैसे ही है। मैंने तो इसकी, हमारे घर में इसकी खेती भी हुई है, मैंने खुद जो है इसको बोया हुआ है, मुझे पता है कि ऐसा ही होता है, ठीक है। और कंद जो है जब कच्चे होते हैं ना, उसको फोड़ेंगे तो उसमें दूध निकलता है, आपको पता नहीं होगा, <laughs> लेकिन जब पक जाते हैं, बड़े हो जाते हैं, तो दूध की मात्रा कम हो जाती है। तो हम सब जो है बहुत मीठा होता है जब कच्चा छोटा छोटा रहता है तो, ठीक है। तो हमने बचपन में तो बहुत खाए हैं कंद। गांव में जो है जब अंगीठी जलती थी ठंडी के दिनों में, है ना, गांव में कौड़ा बोलते हैं, कौड़ा जलाते हैं, अंगीठी जलाते हैं तापने के लिए ठंडी में। तो हम सब जो है इस तरह से कंद जो है या आलू इस तरह से आग में डाल देते थे, आग तापते ही, तो उसी दौरान जो है वो पक भी जाता था। तो हम सब का नाश्ता वही हो जाता था। तो हम सब ने बहुत खाया हुआ है। अब ये देखिए जो मीठा कंद का हम जो खेत दिखाया थे उसके जो है दूसरे छोर पे हम आ गए हैं। काफ़ी दूर तक था तो हम जो है कार से चल के आए हैं दूसरे छोर पे आपको सिर्फ दिखाने के लिए। अभी अनुमति नहीं है हमको इसको उखाड़ के दिखाने के लिए, तो जब कभी अनुमति होगी इसको जो है पिकिंग करने के लिए तो आप जो है खुद से उखाड़ सकते हैं इसका कंद, और फिर आप उसको जो है भी पैसा होगा आप किसान को दे के ले जा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी हरा भरा और दूर दूर तक फैला हुआ है। इसके बगल में शायद गोभी है, मैं देखता हूँ क्या है ये। इसी कंदमूल के खेती के बगल में मैंने नोटिस किया कि कुछ और ये जो है पत्ता गोभी का खेत है, तो मैंने सोचा आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये जो है पत्ता गोभी की खेती है ये, और ये भी जो है दूर दूर तक फैला हुआ है। और सीज़न इसका भी जा चुका है क्योंकि ज़्यादातर तो उखाड़ लिया गया है। ठीक है, इधर अभी है, अभी बाकी है। ठीक है, तो पत्ता गोभी की खेती आप देख सकते हैं काफ़ी जो है दूर दूर तक फैला हुआ है। ये जो है फूल गोभी है इधर, ठीक है। और ये जो देख रहे हैं इससे जो है इंडिया में जब हम सब इसको उगाते थे खेत में तो कुछ गोभी छोड़ देते थे बीज के लिए, तो आप देख सकते हैं ये बीज के लिए छोड़ दिया गया है। तभी उसमें से जो है बीज आगे जब बड़ा होगा तो उसमें से बीज इकट्ठा कर लेंगे, फिर उसको बीज जो है फिर से दोबारा बोने के काम आएगा। तो मुझे लगता है कि इस लेन में जो है जितने भी प्लांट हैं सब उसको जो है बीज के लिए उगाया गया है। तो आप देख सकते हैं। तो अभी इसमें से जो दिख रहा है इस तरह से पौधे के रूप में, इसमें जो है अभी और बड़ा हुआ तो इसमें बीज निकलेगा। तो बीज जो है इसके सरसों के दाने से थोड़ा बड़े साइज़ में होता है, तो उसको इकट्ठा करके दोबारा यूज़ कर सकते हैं। आप इधर भी देख सकते हैं पूरा गोभी ही गोभी लगा हुआ है। ठीक है, दूर दूर तक जितना आप देख सकते हैं सब जो है गोभी है, सब बंद गोभी है, पत्ते वाली गोभी है ये। ठीक है, अब बीच में आप जो देख रहे हैं इसको केल बोलते हैं। ठीक है, एक प्रकार का केल है ये जो है जैसे सरसों की सब्जी और जैसे सरसों का साग होता है और मक्के की रोटी, उसी तरह से इसको जो है साग बनाया जाता है, ड्राई सूखा सब्जी बनाया जाता है। बहुत बढ़िया होता है ये। सिर्फ जो है थोड़ा सा इसमें लहसुन का पाउडर डाल दीजिए बस, और तेल, और कुछ नहीं। ठीक है, इस तरह से आप देख सकते हैं दूर दूर तक जो है गोभी उगाई गई है। और आगे आप देख सकते हैं वो पन्नी जो चढ़ाया गया खेत में, उसमें नई चीज़ की खेती किया गया, पता नहीं क्या है वो। ठीक है, ये देखिए,
This is the perfect potato. <laughs> It's like the perfect size.
तो ये है किसान के दुकान, जिसका खेत अभी मैंने आपको दिखाया था, जिसका मीठा मीठा कंद यानी SWEET POTATO का जो खेत था। तो देखते हैं इनके पास मीठा पोटैटो है कि नहीं, अगर होगा तो मैं आपको दिखाता हूँ। और भी देखिए कई प्रकार की सब्जियाँ हैं इधर, और आलू भी है, टमाटर है, बैगन है। तो पूछते हैं, शायद इधर है नहीं इनके पास। How about sweet potato?
We don't have SWEET POTATO right now.
Okay, thank you. तो उनके पास जो है SWEET POTATO भी नहीं था, तो अभी मैं दूसरे किसान के दुकान में लेकर चल रहा हूँ, वहाँ पे आपको।
Gaga, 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 gaga.
तो इस तरह से हम जो है दुकान में आ गए हैं मीठा कंद खरीदने। तो ये है मीठा कंद का स्टोर, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया क्वालिटी का है ये। ओ यार लिखा तो है ये 69 सेंट ईच, मुझे लग रहा है 100 के मिलेगा, पहली बार देख रहा हूँ,
This is your precious potato.
ठीक है। तो मैं आपको दो ले लेता हूँ आपको दिखाने के लिए कि कितने का मिलता है। तो इस पर रख देते हैं।
People have an Easter party. Mommy, I found SpongeBob SquarePants.
Where? Oh, yeah, don't touch it.
What?
That belongs to someone.
I know. Yellow pants, SpongeBob, pink pants.
Square pants.
इस तरह से देखिए हमको ये $1 का पड़ा है, ठीक है, $1 और 4 सेंट, इसका मतलब 50-50 सेंट का एक है, तो लगभग 50 रुपये का, 50 का और सस्ता ही बल्कि।
I'm the Easter Bunny.
वो वाला बैग ले लिया।
Yeah, you got it.
तो लगभग जो है $1 का मतलब हो गया आपका 70 यानी 35 रुपये का एक है।
I'm the Easter Bunny. Oh, there.
तो इस तरह से आपको पता चलेगा कि अमेरिका में कंद जो है 35 रुपये का, मुझे लग रहा है आधा किलो होगा ये, है ना, 70 रुपये किलो समझ लीजिए मोटा मोटा। तो कैसा लगा हमारा आज का शकरकंद का वीडियो? मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी शकरकंद की खेती। और मुझे इंडिया में लोग इसको कई नाम से जाने जाते हैं, आप अपने यहाँ जिस जिस नाम से जाने जाते हैं इस वीडियो के नीचे कमेंट करके बता दीजिए कि आपके यहाँ एक किस नाम से जाना जाता है।
I can't stick to anything now.
हमारे यहाँ इसको कंद बोलते हैं, ठीक है। Bye bye.
Potato.